Sheikh Hasina जो इन दिनों अपना वतन छोड़कर भारत में रह रही हैं, क्योंकि बांग्लादेश के हालात चिंताजनक बने हुए हैं। हालांकि इस बीच उनका एक बड़ा बयान सामने आया। Sheikh Hasina का कहना है कि अवामी लीग के कई नेताओं से वो संपर्क में हैं। उन्होंने ये भी कहा कि वो राजनीति में प्रवेश करने के लिए तैयार हैं। बांग्लादेश में हालात बदलने के बाद वो अपने वतन लौटेंगी। इसी दरमियान उन्होंने एक संदेश भी बांग्लादेश के लिए जारी किया, जिसमें उन्होंने अपनी सरकार के पतन के पीछे अमेरिका का हाथ बताया। हसीना ने आरोप लगाया कि अमेरिका को सेंट मार्टिन आइलैंड नहीं सौंपने के कारण उन्हें सत्ता से बेदखल होना पड़ा, जिसके बाद तमाम सवाल खड़े होने लगे कि आखिर ऐसा क्या है जो सत्ता जाने की जड़ बना, क्यों अमेरिका इसको अपनाना चाहता है। इन सब सवालों के जवाब आज इस वीडियो में जानते हैं। दरअसल सेंट मार्टिन द्वीप बेहद खूबसूरत छोटा सा island है, जो बांग्लादेश का एकमात्र कोरल island है, जिसे इसकी खूबसूरती के लिए जाना जाता है। यहाँ का साफ नीला पानी और कोरल जैसे ढेरों चीजें लोगों को आकर्षित करती हैं। ये island टूरिस्टों में भी बेहद लोकप्रिय है। इसे नारिकेल, जंजीरा या दारूचीनी द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में महज 3 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में फैला एक छोटा सा द्वीप है, जो कॉक्स बाजार टम्फा प्रायद्वीप से करीब 9 किलोमीटर दक्षिण में बसा हुआ है, जबकि ये म्यांमार के उत्तर पश्चिमी तट से करीब 8 किलोमीटर पश्चिम में नाफ नदी के मुहाने पर स्थित है। बता दें, सर्दियों के दौरान यहाँ का मौसम बहुत बढ़िया हो जाता है और यहाँ की इकोनॉमी मुख्य रूप से मछली पकड़ने, चावल, नारियल की खेती और टूरिज्म पर निर्भर है। इस छोटे से द्वीप पर करीब 6000 लोग रहते हैं। बताया जाता है कि इस द्वीप को 18वीं शताब्दी में अरब व्यापारियों ने पहली बार बसाया था। साल 1900 में एक ब्रिटिश भूमि सर्वे दल ने इसको ब्रिटिश भारत में शामिल कर लिया और इसका नाम सेंट मार्टिन नाम के एक ईसाई पादरी के नाम पर रखा गया। म्यांमार के अलग होने के बाद साल 1937 में ये ब्रिटिश भारत का हिस्सा रहा। फिर 1947 में भारत विभाजन के समय ये पाकिस्तान के हिस्से चला गया। फिर 1971 में बांग्लादेश मुक्ति के वक्त ये बांग्लादेश में आ गया। इसको लेकर साल 1974 में बांग्लादेश म्यांमार के बीच समझौता भी हो चुका है कि ये द्वीप बांग्लादेश का हिस्सा रहेगा। हालांकि कई बार इस द्वीप को लेकर बांग्लादेश म्यांमार के बीच विवाद भी हुए हैं। रिपोर्ट्स की माने तो समुद्री सीमा के सीमांकन पर विवाद की वजह से संप्रभुता के दावों को लेकर संघर्ष होता रहा है। दोनों देश इस क्षेत्र के आसपास मछली पकड़ने के अधिकार को लेकर आपस में भिड़ चुके हैं। साल 2012 में International Tribunal for the Law of the Sea ने अपने फैसले में कहा कि ये द्वीप बांग्लादेश के टेरिटोरियल सी, महाद्वीपीय शेल्फ और EEZ का हिस्सा है। अब सबसे अहम सवाल, आखिर अमेरिका क्यों इसे अपना बनाने में लगा हुआ है? खबरों की माने तो सेंट मार्टिन द्वीप पर अमेरिका इसलिए भी अपना कब्जा करना चाहता है क्योंकि अगर वो इस द्वीप पर अपना बेस बना लेता है तो चीन को चुनौती दे सकता है।
चीन के बढ़ते खतरे के मद्देनजर भी अमेरिका इस इलाके में अपनी उपस्थिति मजबूत करना चाहता है। ऐसा कहा जा रहा है कि अमेरिका सैन्य रूप से इस क्षेत्र में मजबूत हो जाता है तो उसको चीन पर दबाव बनाने में मदद मिलेगी। साथ ही वो भारत म्यांमार पर भी नजर रख सकेगा। इतना ही नहीं, बंगाल की खाड़ी पर अमेरिका का प्रभाव हो जाएगा। साथ ही बंगाल की खाड़ी के किनारे बसे भारत के उड़ीसा में मिसाइल टेस्टिंग फैसिलिटी है, जहां वो निगरानी कर सकता है, जो एक चिंता का सबब बन सकती है। बता दें, यह द्वीप रणनीतिक तौर पर भी अहम है, जिसकी झलक Sheikh Hasina के बयान में भी दिखाई देती है। दरअसल हसीना ने जो आरोप लगाया वो हिंद महासागर क्षेत्र में चीन की रणनीति को सामने लाता है। चीन अपने तथाकथित बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यानी कि BRI के हिस्से के रूप में सैन्य ठिकानों और आर्थिक व्यापार गलियारों की एक सीरीज तैयार करके भारत को आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश में जुटा हुआ है। Bangladesh ने चीन के साथ अपनी BRI पहल में भागीदारी की है, जिसे भारत अपनी संप्रभुता का उल्लंघन मानता है, क्योंकि ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर POK से होकर गुजरती है। इस स्टोरी को आपके लिए तैयार किया था हमारे साथी manchh ऋषभ कांत ने। इस स्टोरी पर आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही और वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।